Hello everyone, welcome to you your YouTube channel The Concept. जय हिंद टू ऑल। आज हम इस वीडियो लेक्चर में बात करेंगे Henley Passport Index 2023 के बारे में। इस वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे कि किस कंट्री ने टॉप किया है, बॉटम पे कौन सी है और भारत कौन से रैंक पे स्टैंड करता है। इस वीडियो लेक्चर में हम पासपोर्ट के बारे में जानेंगे, भारत में कितने टाइप्स के पासपोर्ट होते हैं, साथ में हम जानेंगे हेनले ओपननेस इंडेक्स क्या है और इस वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे कि इन सारे इंडेक्सेस को रिलीज कौन करता है और कैसे पब्लिश किया जाता है। वीडियो लेक्चर को शुरू करने से पहले आप सबके सामने एक क्वेश्चन है, आप सबको इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में करना है। क्वेश्चन है, भारत के संविधान का आर्टिकल 280 जो है वो किसकी स्थापना के बारे में बात करता है? ए ऑप्शन है प्लानिंग कमीशन, बी ऑप्शन है इलेक्शन कमीशन, सी ऑप्शन है एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, डी ऑप्शन है फाइनेंस कमीशन। इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में कीजिए। चलिए शुरू करते हैं इंटरेस्टिंग वीडियो लेक्चर को। चलिए जानते हैं Henley Passport Index हाल ही में खबरों में क्यों है। 2023 का पासपोर्ट इंडेक्स रिलीज किया गया और इस इंडेक्स के अकॉर्डिंग भारत का रैंक आया है एटीएथ। पिछले साल के मुकाबले भारत ने 7 स्थानों की लंबी छलांग लगाई है और इसी के अंतर्गत अब भारत जो है 57 कंट्रीज में बिना किसी वीजा के जा सकता है। चलिए सबसे पहले जानते हैं कि पासपोर्ट होता क्या है। पासपोर्ट एक ऑफिशियल ट्रैवल डॉक्यूमेंट है जिसको भारत की सरकार इशू करती है या कोई भी सरकार है वो इशू कर सकती है उस देश के रिस्पेक्टिव पासपोर्ट को। भारत की बात करें तो यहाँ पे इस ऑफिशियल डॉक्यूमेंट को इशू किया जाता है भारत की सरकार के द्वारा और यही डॉक्यूमेंट जो है उस पर्सन की आइडेंटिटी को कंटेन करता है। जो भी पर्सन जिसके पास एक पासपोर्ट होगा वो किसी देश में ट्रैवल कर सकता है, किसी फॉरेन के देश में ट्रैवल कर सकता है या फॉरेन देश से अपने देश में आ सकता है ईजिली अगर उस पर्सन के पास पासपोर्ट होगा। पासपोर्ट जो है एक पर्सन की आइडेंटिटी को सर्टिफाई करता है, साथ में उस पर्सन की नागरिकता के बारे में भी वर्णन करता है। चलिए जानते हैं भारत में कितने टाइप्स के पासपोर्ट मिलेंगे। तो बेसिकली भारत में चार पा-, चार टाइप के पासपोर्ट हैं। एक है ब्लू पासपोर्ट, दूसरा है वाइट पासपोर्ट, सी है आपका मैरून जिसको डिप्लोमेटिक पासपोर्ट बोलते हैं और फोर्थ वन है आपका ऑरेंज पासपोर्ट। सबसे पहले जानते हैं ब्लू पासपोर्ट के बारे में। ब्लू पासपोर्ट जो है बेसिकली पासपोर्ट का कवर जब ब्लू कवर, ब्लू कलर का होगा तो उसे ब्लू पासपोर्ट बोला गया है। तो ये एक कॉमन ट्रैवलर को मिलता है, यानी कि आम जनता को ये पासपोर्ट दिया जाता है अगर वो किसी विदेश में जाना चाहते हैं तो। वाइट पासपोर्ट की बात करें, इसका कवर वाइट कलर का होता है और ये सिर्फ गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को ही दिया जाता है। तीसरे बात करें मैरून और डिप्लोमेटिक पासपोर्ट, ये बेसिकली कवर जो है इसका मैरून कलर का है और ये सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स या इंडियन जो डिप्लोमेट्स हैं उनको ही दिया जाता है इस पासपोर्ट को। Fourth orange passport. Orange passport जो है वो बेसिकली उन ट्रेवलर्स को दिया जाता है जिन्होंने दसवीं ग्रेड से पीछे तक की शिक्षा ग्रहण की हो, यानी कि वो टेंथ पास ना हो, उससे पीछे के पर्सन को ऑरेंज पासपोर्ट दिया जाता है। चलिए जानते हैं Henley Passport Index है क्या। Henley Passport Index बेसिकली एक ग्लोबल रैंकिंग सिस्टम है जो दुनिया के जितने भी देश हैं उनके पासपोर्ट को क्या करता है, एनालाइज करता है। बेसिकली उन पासपोर्ट्स की स्ट्रेंथ या वैल्यूज़ को मेजर किया जाता है और ये रिलीज़ किया जाता है कि दुनिया का सबसे पावरफुल पासपोर्ट जो है वो कौन सा है। साथ में ये भी बताया जाता है कि दुनिया का सबसे वीक पासपोर्ट भी कौन सा है। इस इंडेक्स को रिलीज़ किया जाता है हेनले एंड पार्टनर्स के द्वारा, जो कि एक global residence and citizen citizenship advisory firm है। इस इंडेक्स में एनुअल रैंकिंग सिस्टम होता है पासपोर्ट्स का, जिसमें अलग-अलग देशों के पासपोर्ट्स को रैंकिंग दी जाती है और ये रैंकिंग जो है वो एनालाइज किया जाता है कि जिस देश का पासपोर्ट सबसे पावरफुल होता है उस देश के पासपोर्ट के साथ आप किसी भी देश में, ज़्यादा से ज़्यादा देशों में वीज़ा ऑन अराइवल एक्सेस या वीज़ा फ्री किसी भी देश में जा सकते हैं बिना किसी वीज़े के अप्रूवल के बिना। चलिए जानते हैं 2023 के पासपोर्ट इंडेक्स के बारे में। थोड़ा सा बेसिक इंफॉर्मेशन है कि Henley Passport Index को शुरू किया गया था 2006 में और उसको जब इसको रिलीज किया गया पहली बार तो इसका नाम रखा गया Henley and Partners visa restriction index. ये बेसिकली दुनिया के पासपोर्ट्स को रैंकिंग देता है और ये बताता है कि कौन सा पासपोर्ट जो है दुनिया का सबसे स्ट्रांग है और कौन सा वीक है। इस इंडेक्स के अंतर्गत 199 अलग-अलग पासपोर्ट्स को एनालाइज किया जाता है और दुनिया के 227 यानी कि 227 अलग-अलग ट्रैवल डेस्टिनेशन को भी एनालाइज किया जाता है कि कहां-कहां पे इन देशों को छूट है जाने के लिए। 2023 के पासपोर्ट इंडेक्स के बारे में जानते हैं तो Singapore ने इस इंडेक्स में टॉप किया है, यानी कि फर्स्ट रैंक पे है टॉप जो है Singapore है। Singapore का पासपोर्ट अगर किसी पर्सन के पास है वो किसी वीजा के बिना 192 ग्लोबल डेस्टिनेशन पे जा सकता है। वहीं बात करें तीन यूरोप के देश जो हैं वो सेकंड रैंक पे हैं, जर्मनी, इटली और स्पेन। जिस भी पर्सन के पास इन तीनों में से कोई भी पासपोर्ट है वो किसी, किसी वीजा के बिना 190 कंट्रीज में ट्रैवल कर सकता है। वहीं जापान की बात करें जो कि लास्ट ईयर फर्स्ट रैंक पे था, इस साल उसे थर्ड रैंक दिया गया है।
जापान जो है Austria, Finland, France, Luxembourg, South Korea और स्वीडन के साथ थर्ड रैंक को शेयर करता है। वहीं बॉटम पे बात करें तो दुनिया का सबसे वीक पासपोर्ट है Afghanistan का, जिसकी रैंकिंग है 103rd। सेकंड लास्ट पे है इराक, जिसकी रैंकिंग है 102nd, और सीरिया की रैंकिंग के बारे में बात करें तो 101st। ये बॉटम के तीन ऐसी कंट्रीज हैं जो सबसे वीक पासपोर्ट के साथ बॉटम पे लाई करती हैं। वहीं पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान इस लिस्ट में फोर्थ लास्ट पे है, यानी कि हंड्रेड रैंकिंग है पाकिस्तान की। ग्लोबल सिनेरियो के बाद बारे में बात करें तो जैसे हमने इस इंडेक्स में जाना कि Singapore ने हाल ही में जापान को ओवरटेक करके फर्स्ट रैंक हासिल किया है और जापान जो है अपने दो रैंक लूज करके थर्ड रैंक पे आ गया है। तो यानी कि Singapore पासपोर्ट के साथ आप 192 कंट्रीज में ट्रैवल कर सकते हैं, टोटल 227 एनालाइज कंट्रीज को एनालाइज करने के बाद। बाकी देशों की बात करें तो और भी देश हैं, Germany, Italy, Spain second rank पे है, Japan, Australia, Austria, Finland, France, Luxembourg, South Korea ये थर्ड रैंक पे हैं। वहीं पाकिस्तान की बात करें जो कि जाना जाता है टेररिज्म के लिए और कुछ आर्थिक परिस्थितियां जहां पे हाल ही में खराब देखी गई हैं, उसकी जो लिस्ट में रैंक है हंड्रेड है। तो यानी कि जिस भी पर्सन के पास पाकिस्तान का पासपोर्ट है वो बिना किसी वीज़ा के सिर्फ 33 डेस्टिनेशन पे ही ट्रैवल कर सकता है। अब बात करते हैं कि इस पासपोर्ट को तैयार कौन करता है। तो बेसिकली इस पासपोर्ट को तैयार किया जाता है इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन से डाटा प्राप्त करके और भी बाकी अदर रिलायबल रिसोर्सेज है उनसे प्राप्त करके। इस इंडेक्स के अंतर्गत 199 पासपोर्ट्स को एनालाइज किया जाता है और जो टूर ट्रैवल डेस्टिनेशन है वो रखी गई है 227। इसमें बेसिकली वीज़ा फ्री स्कोर दिया जाता है हर एक पासपोर्ट को। जिस भी पासपोर्ट का सबसे ज़्यादा वीज़ा फ्री स्कोर है, it means कि भी वो कंट्री जो है बिना किसी वीज़ा के ज़्यादा से ज़्यादा देशों में जा सकती है। और जिस भी कंट्री का वीज़ा फ्री स्कोर हाईएस्ट है वो सबसे स्ट्रॉन्गर पासपोर्ट माना जाता है। यहाँ पे बात की हमने इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के बारे में, तो बेसिकली IATA एक ट्रेड एसोसिएशन है जो कि वर्ल्ड की एयरलाइंस से रिलेटेड डील करती है। इसकी फाउंडेशन 1945 में की गई है। इसका ऑब्जेक्टिव है कि जितनी भी एयरलाइन एक्टिविटी है उसको सपोर्ट करे और जो इंडस्ट्री और पॉलिसी, इंडस्ट्री से रिलेटेड पॉलिसी या स्टैंडर्ड्स हैं एयरलाइन से रिलेटेड, उनको फॉर्मुलेट करें। इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको कनाडा के मॉन्ट्रियल में।
हेनले ओपननेस इंडेक्स के बारे में बात करते हैं तो रिसेंटली हेनले एंड पार्टनर्स ने एक और इंडेक्स को रिलीज किया है जिसका नाम दिया गया है हेनले ओपननेस इंडेक्स। इसमें बेसिकली उन देशों के बारे में बात की है कि जो कंट्रीज वीज़ा फ्री एक्सेस देती है, जहां पे अलाउ है कि बिना किसी वीज़ा के भी आ सकते हैं। तो बेसिकली जो टॉप 20 मोस्ट ओपन कंट्रीज हैं वो हैं ऑल स्मॉल आइलैंड। जो छोटे छोटे आइलैंड कंट्रीज हैं वो इस लिस्ट में टॉप 20 पे है। 12 ऐसी कंट्री है जो पूरे 198 पासपोर्ट्स को बिना किसी वीज़ा के अराइवल के लिए अलाउ कर देती है। इंडिया की रैंक बात करें तो इस ओपननेस इंडेक्स में 97 में से इंडिया ने 94 रैंक हासिल किया है, यानी इंडिया सिर्फ चार ही पासपोर्ट को वीज़ा फ्री एक्सेस देती है। यानी किसी भी पर्सन जो बेसिकली चार देशों से बिलोंग करता है उसको बिना किसी वीज़ा के भारत में अलाउ किया जाता है। बॉटम पे बात करें तो Afghanistan, North Korea, Papua New Guinea और तुर्कमेनिस्तान ऐसे देश हैं जो किसी भी देश को वीज़ा फ्री एक्सेस नहीं देते हैं। किसी भी पर्सन के पास जैसा मर्जी पासपोर्ट है वो इन देशों में बिना किसी वीज़ा के नहीं आ सकता है। चलिए बात करते हैं भारत की परफॉर्मेंस के बारे में। तो इंडिया ने Henley Passport Index 2023 में एटीएथ रैंक हासिल किया है और लास्ट ईयर इंडिया का रैंक था 87, यानी कि सात स्थानों की लंबी छलांग लगाई है भारत ने। इसी इंडेक्स के अंतर्गत भारत के सिटीजन जिसके पास भी भारत का पासपोर्ट है वो 57 डेस्टिनेशन पे वीज़ा फ्री एक्सेस कर सकता है, यानी वो 57 ऐसे डेस्टिनेशन है जहां पे पासपोर्ट के साथ ही और बिना किसी वीज़ा अप्रूवल के जा सकता है। 2014 में बात करें तो इंडिया का रैंक था 76 और उस समय भारत सिर्फ 52 कंट्रीज में ही बिना किसी वीज़ा के जा सकता था। 2015 की बात करें इंडिया का रैंक 88 था, जिसके अंतर्गत भारत सिर्फ 51 कंट्रीज में ही जा सकता था। 16 में इंप्रूवमेंट हुई, 85 आया। 17 में फिर इस इंडेक्स में गिरा भारत 87, 18 में 81, 19 में 82 और इसी तरह ये लगातार अप एंड डाउन्स इंडिया का इस रैंकिंग में चलता रहा है। इस ग्राफ के अंतर्गत आप देख सकते हैं 2016 में जब शुरू किया गया तो भारत की रैंकिंग 70 प्लस थी और आज की बात करें तो भारत एटीएथ रैंक पे आता है। लास्ट ईयर भारत का रैंक था 87, तो सात स्थानों की लंबी छलांग लगाई है भारत ने इस इंडेक्स 2023 में। वीज़ा फ्री एक्सेस और वीज़ा ऑन अराइवल के बाद बारे में बात करें तो वीज़ा फ्री एक्सेस होता है कि जिस भी पर्सन के पास अगर कोई स्ट्रॉन्ग पासपोर्ट है तो और उसको उस डेस्टिनेशन पे वीज़ा फ्री एक्सेस है तो वो बिना किसी वीज़ा एडवांस में वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं है, उस देश में ईजिली जा सकता है। उसको अलाउ है कि वो एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए उस जगह पे रह सकता है और ये बेसिकली एक बायलैटरल एग्रीमेंट भी होता है उन देशों के बीच में।
जिसके अंतर्गत वीज़ा की ज़रूरत नहीं है। वीज़ा ऑन अराइवल की बात करें तो इसमें इसके अंतर्गत होता है कि आपको एडवांस में वीज़ा नहीं लेना होता है। जैसे ही आप उस देश में लैंड करते हैं तो आपको एयरपोर्ट पे ही वीज़ा प्रोवाइड किया जाता है, जैसे ही अराइव आपका उस देश में होता है। तो ये डिफरेंस है वीज़ा फ्री एक्सेस और वीज़ा ऑन अराइवल के बारे में। उम्मीद है आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा। वीडियो लेक्चर को Like करें, कमेंट करें, शेयर करें और आपके अपने चैनल दी Concept को Subscribe करें। Thank You, जय हिंद।